हेलो गाइस विल्काम बैक टू टेलिवूट अपडेट्स इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कलर्ज टीवी के सीरिल के बारे में जिसका नाम है सुहागन तो कुछ महीनों पहले इस सीरिल को स्टार्ट करा गया था और कलर्ज के अरली टाइम स्लोट वाले सीरिल में डाला गया था तो गाइस शो की टियार पी कुछ ऐसी खास परफॉर्मेंस तो हमें स्टार्टिंग से देखने को मिली नहीं है ठीक ठाक टियार पी शाम की टाइम स्लोट पे कलर्ज टीवी के लिए ले आया करता था अब जो भी ये फैन्स हैं इस सीरिल के उनके लिए है कुछ बैड न्यूस बुरी खबर ये है कि ये सीरिल एंड होने जा रहा है कलेज टीवी इससे टीयार पी की भी बैटर एक्सपेक्टेशन रख रहा था अपनी शाम की टाइम स्लोट को थोड़ा और स्ट्रेंथन करने के लिए लेकिन इसकी टाइम स्लोट पे जब सावी आया करता था वो इससे बैटर टीयार पी ले आया करता था कुछ टाइम पहले कलेज टीवी के शाम वाले टाइम स्लोट इससे जादा स्ट्रेंथन थी लेकिन सुहागन सीरिल की performance कलेज टीवी जितनी एकस्पेक्ट कर रहा था उससे कम थी इसी करके सुहागन सीरिल अब ओफिर जाएगा अभी के लिए इसका शूट खतम नहीं हुआ है अभी के लिए still last sequences पड़े हैं और last sequence के पास भी अभी नहीं पहुंचे हैं तो शूट अभी के लिए चलेगा कुछ टाइम और अगर शूट सही टाइम पे अभी September में एंड हो जाता है तो October में इसका end आपको देखने को मिल जाएगा सीरिल का लेकिन अभी के लिए पता नही अभी कमेंट सेक्शन में बताइए कि सुहागन सीरिल आपको कैसा लगता था लीप से पहले बैटर था या फिर जो जनरेशन लीप आई थी जिसके बाद सीरिल की में कहानी स्टार्ट हुई थी उससे बाद बैटर था आप अपनी राए कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूल ये वीडियो को लाइक भी करतीजी और शेर जरूर करतीजी सुहागन और करल्स के फैंस के साथ सारी अपकमिंग एलेश टीवी के नए सीरियल के नियूज पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बैल लेकर दबागर ओल पे क्लिक कर लीजे तांके आप कोई अपडेट मिस ना करें फिलाल के वीडियो में इतना ही मिलते नेक्स्ट वीडियो मैं अभी के लिए चलता हूँ गुडबाए